प्रिजन्ट कांटीनिवस टेंस आज हम पढ़ेंगे प्रिजन्ट पर्फेक्टेंस तो इसका मतलब होता है कि वर्तमान समय में जो कार्य समाथ हो चुका है उससे हम किसमें रखते हैं प्रिजन्ट पर्फेक्टेंस में जो हमारा आज का समय है उसमें जो कार समाप्थ हो चुका है उसको हम किसमें रखते हैं प्रिजन्ट परफेक्ट टेंस में तो फ्रेंड्स इसकी जो एडेंटिटी होती है जो इसके हिंदी वाक्य होते हैं वो समाप्थ होते हैं हमारे चुका है चुकी है चुके है आया है गया है लिया है दिया है इस तरह के वाक मतलब इस तरह के वर्ड्स पर समाप्त होती है हिंदी वाक जो इसका होता है वो इसी पर समाप्त होता है मतलब इसमें यह पता चलता है कि काम हमारा जो है वो समाप्त हो चुका है तो फ्रेंट्स आगे हम देखेंगे जो हमने लिख भी रख लिखा है कि हिंदी वाग के जो इसमें हैं चुका है चुकी है चुके हैं आया है गया है लिया है पर समाथ होते हैं तो इस टेंस में यहां पता चलता है कि कार हमारा जो है वो समाथ हो चुका है और इस टेंस में हेल्पिंग वर्फ हमारा लगता है है या है तो इस तरह से प्र present का perfect tense होता है इसमें हमारा helping verb लगता है has या have तो friends किसके साथ have लगाते और किसके साथ has लगाते उस पर हम ध्यान देंगे तो you, we, they या plural subject तथा i के साथ हमको क्या लगाना है have क्या लगाना है have he, see, it तथा singular subjects के साथ हमको क्या लगाना है has लगाना है और तो इतना हमारा clear हो गया कि किसके साथ हमको has लगाना और किसके साथ हमको have लगाना है अब हम आगे बढ़ेंगे, friends, main verb हमारा जो है, वो है verb की third form जैसे verb की चार form है, first form, third form, second form, ing form तो इसमें हमको main verb की जो verb होगा, कार्य होगा, उसकी third form को लगाना है तो friends हमारा जो इसमें rule होता है, फर्मेंट्यू, उसका क्या होता है, सबसे पहले हमको friends लिखना है इसमें subject, उसके बाद has या have, subject जैसा है, उसके साथ हम इसमें क्या लगाएंगे has या have, फिर हम इसमें क्या लिखेंगे, verb की कौन सी form, third form फिर object हमारा आ जाएगा, फिर other word आएगा तो सबसे पहले हमको लिखना subject, subject के बाद लिखना has या have has, have के बाद हमको लिखना verb की कौन सी form, third form उसके बाद हम लिखेंगे object plus other word तो जैसे पहला संटेल लिखा है, मोहन अपना पाठ याद कर चुका है कौन अपना पाठ याद कर चुका है, मोहन अपना पाठ याद कर चुका है तो subject हमारा कौन है इसमें, मोहन काम क्या है, मोहन का याद कर चुका है तो मोहन का काम है याद करना और क्या याद करना है, पाठ याद करना इसी तरह से दूसरा इस तरह से भी हम इसको बोल सकते हैं मोहन ने अपना पार्ट याद कर लिया मतलब मोहन का काम जो है वो हो जुका है या मोहन ने अपना काम कर लिया है मोहन का काम जो था वो समात हो गया तो subject हमारा इसमें कौन है मोहन, काम को करने वाला है मोहन, फिर हम इसमें क्या लिखेंगे मोहन हमारा एक singular subject है, एक वचन है, तो मोहन के साथ हम क्या लगाएंगे has, फिर हम इसमें क्या लिखेंगे वर्ब की third form, तो वर्ब क्या है याद करना, learn होता है, first form तो इसकी third हो जाएग लर्नेट हमने क्या लिखा लर्नेट मोहन है लर्नेट क्या याद कर चुका है मोहन है लर्नेट अपना पार्ट ऑबजेक्ट क्या है अपना पार्ट हमने क्या लिखा हिज लेशन मोहन है लर्नेट हिज लेशन तो इसको हम हिंदी में दो तरीके से बोल सकते जैसे मोहन अपना प students ध्यान से देखेंगे मोहन अपना पाठ याद कर चुका मोहन हैस लर्नेट इस लेसन हम इस तरह से इसको कर सकते तो इसका रूल यह होता है सबसे पहले हमको लिखना सब्जेक्ट उसके बाद है जया है फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म फिर ऑप्जेक्ट उसके बाद अधर वर से जो सब्जेक्ट उस सब्जेक्ट के अधर हमने क्या लगा दिया है उसके बाद हम क्या लिखेंगे वर्ब की कौन सी फॉर्म थर्ड फॉर्म तो फश्ट तो हमने क्या याद करने की थर्ड फॉर्म लर्नेट लगा दी फिर ऑप्जेक्ट हमारा क्या था अपना पार तो हम लेशन लिख डिया, Mohan has learned his profession. अब आगे देखेंगे हम, यह से लिखा है मैंने अपना काम पूरा कर लिया है, मैंने अपना काम पूरा कर लिया है. तो यहाँ पर सबजेक्ट कोण है óio, i Keesat, हम क्या लगाते अभी पढ़ा हमने की I you be the plural के साथ है तो हमने क्या लगाया have लिख दिया अब यहाँ पे हमारा काम क्या है पूरा कर लिया है तो पूरा करने की होती complete तो third form क्या हो जाएगी completed तो I have completed I have completed किसका काम अपना काम तो I के साथ हम अपने के लिए क्या लगाएंगे my I have completed my work तो यह समझ में आ गया होगा आप लोग की कि मैंने अपना काम कर लिया तो subject कौन था I लिखा I के साथ से हमारा क्या लगना चाहिए helping work है तो हमने have लगा दिया मैन वर्ब की थर्ड फाम उसके बाद जो हमारा object था वो हमने लिखते है हमारी work सो subject होता वही है जो काम को करता है काम क्या होता है जो वर्ब क्या होता है जो काम होता है हमारा और object क्या होता है जो काम हमने किया या जो भी subject हो करेगा हमने उसे बुला लिया है तो इसमें subject हमारा कौन है हमने उसे क्या है object बुला लिया है हमारा verb है तो सबसे पहले हम को लिखना क्या है subject हमने क्या लिखा we हमारा plural subject है तो plural है उसके बाद हम उसके साथ क्या लगाएंगे have तो हमने helping verb क्या लगा है और बुलाने की क्या होती है called या invited पी तो यहां पर बुलाया है, पुकारा है, तो हम यहां पर क्या लिखेंगे, काल, अब काल की third form हो जाएगी, काल, we have called, हमने किसको बुलाया, उससे, तो ही का जो पोजेसिब, वो objective case होता है, वो होता है, हमारा, हिम, तो हमने उसे बुला लिया है, तो we have called, हिम, अब हम आगे बढ़े निगेटिव संटेंस पर आएंगे जब निगेटिव संटेंस होता है मतलब संटेंस में नहीं या कभी नहीं लिखा होता है तो उसके लिए हम क्या लगाते नाट या नेवर तो उस नाट या नेवर का परियोग हमको करना है हेल्पिंग वर्प के बाद हमारा हेल्पिंग वर् अबचेक्ट अधर वर्ड तो अब आगे बढ़ेंगे जैसे और इसमें हमने क्या लिखा वर्ब की थर्ड फॉर्म नॉट या नेवर के बाद हम वर्ब की कौन सी फॉर्म का परियोग करेंगे वर्ब की थर्ड फॉर्म का इसमें क्या लगेगी वर्ब की थर्ड फॉर्म तो student देखेंगे, हमारा जो subject है, वो जैसे लिखा है, डाकिया पत्र नहीं ला चुका है, कौन पत्र नहीं ला चुका है, डाकिया, तो हमारा subject कौन है, डाकिया, तो हमने क्या लिखा, the postman, postman singular subject है, तो इसके साथ हम क्या लगाएंगे, has, तो subject लिखा, फिर हमने has लिख दिया, लिखा later, the postman has not brought later, मतलब जो बढ़ा किया है वो पत्र नहीं ला चुका, आगे बढ़ेंगे, हम cricket नहीं खेल चुके हैं, subject हमारा कौन है, we, उसके बाद हम क्या लिखेंगे, subject के अनुसार हमको लगाना, helping verb, हमारा helping verb क्या है, have, तो हमने क्या लिखा, have, अब उसके बाद नहीं हम क्या लगाएंगे, not, फिर हमारा verb है, खेल चुके, play, play मतलब खेलना, हमारी verb की third form लगेगी, तो क्या लगाएंगे, played, क्या खेल चुके हैं, cricket, we have not played, cricket, हम cricket, नहीं खेल चुके हैं, या हमने cricket, नहीं खेला है, बात तो वहीं हो जाएगी, इसमें, अब हम आगे लगाएंगे, वे स्कूल नहीं जा चुके हैं, वे मतलब दे, वेक इंगलिस हमारी क्या होगी, दे, दे हमारा plural, subject होता है, plural के साथ हमको लगाना क्या helping verb, have, फिर हम क्या लिखेंगे, not, फिर हमारा third form क्या होगा, go मतलब जाना, और इसमें third form gone होती है, तो हमने क्या लिखा gone, फिर कहा जा चुके हैं, to school, they have not gone to school, वे स्कूल नहीं जा चुके हैं, अब हम आगे बढ़ेंगे, उसने तुम्हें नहीं पुकारा है, पुकारना मतलब बुलाना, तो किसने नहीं बुला है, उसने, उसने मतलब he, singular subject है, तो he लिख दिया हमने, he के साथ हमारा helping verb क्या है, has, फिर हम क्या लिखेंगे, not, दिखो इससी तरह से हम चलना है, subject, फिर has, फिर not, फिर हम को क्या लिखना है, verb की third form, फिर object, other word, he has not, अब verb हमारा क्या है, call मतलब पुकारना और इसमें हमने क्या लगा दिया, ed, तो ये बन गया हमारा third form, called, he has not called you, उसने तुम्हें नहीं है, या उसने तुम्हें नहीं बुलाया है, अब students, अब हम आगे बढ़ते हैं, interrogative की तरह, तो interrogative sentence हमारे दो परकार के होता है, एक होता हमारा first type, दूसरा होता हमारा second type, तो first type में क्या होता है, first type में, जो हिंदी का वाक होता है, उसकी सुर्वात होती है, हमारी क्या से, किसे क्या से, उसके प्रारंब में आता है क्या सब्द, तो उसक्या सब्द की हम English what होती है, लेकिन उसका परियोग हम नहीं कर सकते, उसके इस्थान पर हमको इस tense का helping verb लिखना होता है, वो भी subject के अनुसार, हमारा जैसा subject है, उस subject के अनुसार हमको क्या किये जिगए पर, जो क्या है, उसकी English what ना लिखकर, उसके इस्थान पर, उस subject के अनुसार, has या have का परियोग सबसे पहले करना पड़ेगा, हमारा subject इसमे helping verb हमारा है, has या have, तो subject हमारा जैसा होगा, उसी subject के अनुसार हम इसमे have या has का परियोग करेंगे, तो हमारा इसका जो rule होता है, तो वो क्या हो से क्या लिखा है, तो क्या के लिए हम क्या लगाएंगे, has, क्योंकि सीता एक वचन singular है, तो हमने क्या लिखा, has, फिर क्या लिखेंगे, हम सीता, has, सीता, फिर क्या लिखेंगे, वर्ब, वर्ब की थड़ फाम खा मतलब, eat, eat मतलब खा, और eat की थड़ फाम होती है, eaten, has, सीता eaten, सब आम सीता ने सब आम खा लिये मतलब सीता सारे आम खा चुकी तो has, सीता, इटन सब के लिए हम क्या लिखाएंगे आल फिर क्या लिखेंगे, मैंगोज has, सीता इटन, आल, मैंगोज और राष्ट में हम क्या लगाएंगे question mark, अब हम पढ़ेंगे आगे, क्या तुमने अपना पार्ट याद कर लिया है, तो students, क्या तुमने अपना पार्ट याद कर लिया क्या आगे लिखा है, क्या है तो हम सबसे पहले इसमें क्या लिखेंगे तुमने है, तुमने plural subject है, plural subject होगा, तो हमें आपर क्या लगाएंगे फिर क्या लिखेंगे यू सबजेक्ट हमारा कौन है यू अब फिर हमको लिखना क्या है वर्ब की थर्ड पाम वर्ब हमारा क्या है याद करना लर्न मतलब होता है याद करना और थर्ड पाम हमारी होती है लर्नेट तो है यू लर्नेट क्या याद कलिया है अ फिर क्या आएगा हमारा क्या कपिल किर्केट खेल चुका है कपिल सिंगुलर सब्जेक्ट है तो यहां पर हम क्या लगाएंगे हैज लिख दिया हमने क्या कि गए पर फिर हमारा सब्जेक्ट कौन है कपिल तो हमने क्या लिख दिया कपिल का वर्ब क्या था काम क्या था खेलना तो उसने क्या लिखेंगे play तो हमने play और played कर दिया play की थार्ड फाम क्या हो गई played क्या खेला उसने cricket has couple played cricket मतलब क्या couple cricket खेल चुका तो इसकी इंगलिस हम कैसे बनाएंगे has couple played cricket क्या couple cricket खेल चुका है अब आगे student देखेंगे क्या उन्होंने किताबे खरीद ली है तो क्या उन्होंने मतलब way बहुचन है plural subject है तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे क्या कि इंगलिस have क्योंकि उन्होंने plural में आया तो उन्होंने के लिए हम क्या लगाएंगे they फिर काम क्या है खरीद ली है मतलब by, bought, third form हमारी क्या हो जाएगी, bought तो हमने क्या लिखा, bought have they bought, क्या खरीर लिया है books, have they bought, books last time हम लगातेंगे, question mark तो students, interrogated जो first type होता है, उसमें हमें subject के अनुसार, helping verb, helping verb, has या have को सबसे पहले लिखना है, वो भी subject के अनुसार, उसके बाद subject verb की third form, plus object plus other word, इसका जो rule है अगर rule आप लोग learn कर लेंगे तो बहुत ही चल्दी आप इसको कर सकते हैं, बहुत ही easy तरीके से आपको करना आ जाएगा अब हम आते हैं, wh type पर, या second type भी बोलते हैं इसको, इसमें क्या होता है इसमें जो हिंदी वाकि होता है उसमें कोई भी प्रस्न सूचक सब्द question word बोलते हैं इंगलिस में, हिंदी में बोलते हैं प्रस्न सूचक सब्द, तो वो प्रस्न सूचक सब्द हिंदी वाकि में बीच में आते हैं जब वो बीच में आते हैं जब उनकी English बनाते हैं हम तो सबसे पहले उसी question word को बाहर निकाल कर लाते हैं और उसकी English लिखते हैं उसके बाद subject के अनुसार has या have लगा देते हैं उसके बाद subject वर्ब की third form plus object last way other word question markah पर योग कर देते हैं इसमें जो second type होता है तो उसमें ये होता है कि सबसे पहले हमें क्या करना है उसी question word को बाहर लाना है जिससे सवाल पूछा जा रहा है जिससे हमारा question create हो रहा है तो students हम आगे देखेंगे question word हमारा जो rule इसका बनेगा तो सबसे पहले हमको question word लिखना उसके बाद has have लिखना फिर subject लिखना वर्व की third form उसके बाद object तो सबसे पहले question word इसमें क्या है चपरासी कहां चला गया तो सबसे पहले इसमें question हमारा किससे हो रहा है कहां से तो कहां क्या है question word तो सबसे पहले हम इसी question word की English लिखेंगे तो क्या लिखेंगे where लिख दिया अब चपरासी जो हमारा है वो प्यून वो कितना है singular subject है तो उसके साथ हमको लगाना has तो उससे पहले हम क्या लगा देंगे has फिर उसके बाद हम subject पूचा तो subject हमारा क्यों है प्यून चपरासी where has फिर चला कया है मतलब जा चुका है काम हो चुका है तो go की third form क्या होगी कौन और last में हम क्या लगा देंगे third form तो एक तम easy है की नहीं है सबसे पहले question word लिखा has have लगा दिया subject को लिख दिया verb की third form इसमें कोई object था ने छोड़ दिया और last में हमने question mark लगा दिया अब आगे हम बढ़ेंगे उन्होंने आज क्या खाया subject इसमें कौन है उन्होंने और हमारा question word क्या है question word है क्या तो क्या की English अब हम what लिख सकते हैं क्योंकि ये क्या शुरुआत में बीच में आया तो जब बीच में है लिखेंगे subject हमारा subject कौन है दे तो हमने क्या लिखा दे खाने की क्या होती eat की third form होती हमारी eaten तो हमने क्या लिख दिया eaten what have they eaten today मतलब कब खाया आज खाया last में सवाल हमारा question हमारा था उन्होंने आज क्या खाया तो what have they eaten today इस तरह से हम इसको English में भी पूछ सकते हैं तो सबसे पहले में question word, helping word, subject, main word की third form और उसके बाद other word या object लिखेंगे अब अगले पे हम आते हैं जैसे बोला गया वहाँ आद दिली क्यों चला गया है सवाल फे क्यों चला गया है तो सबसे पहले मिसी क्यों की English लिखेंगे अब subject हमारा singular है तो हम क्या helping word हम भी हमारा singular होगा has लगाएंगे फिर subject हमारा कौन था ही उसको हमने लिख दिया उसके बाद हम क्या लिखेंगे question word हो गया, has have हो गया subject हो गया, अब क्या बोला है वर्ब की third form, वर्ब क्या है चला गया, तो go की third form गोन लिख दिया why has he gone फिर कहां चला गया, to the lahi object हमारा क्या है, the lahi और फिर other word में हम क्या चला जाएगा, today तो last word में हमारा क्या गया, today तो वहाँ आज दिली क्यों चला गया है, तो समारा सबसे पहले क्यों लिखा गया, फिर क्यों के बाद हमने क्या लिखा, helping word question word के बाद, helping word उसके बाद subject, main word की third form object और other word last में हमने लगाया, question mark अब हम आगे बढ़ेंगे, last वाले पे अपने, जैसे बोला गया वहाँ आज खाना क्यों नहीं लाई है, मतलब वहाँ खाना क्यों नहीं लाई चुकी है या उस वहाँ खाना क्यों नहीं लाई है, मतलब काम आज ही नहीं हुआ है, मतलब negative इसलिए आज ही नहीं हुआ है, तो यह इंट्रोगेटिव का हमारा negative sentence है हम जड़ा ध्यान से देखेंगे सबसे पहले क्यों बोला गया, तो हम सबसे पहले क्या लिखेंगे वाई अब हमारा subject है, वहाँ एक लड़की है अकेली, मतलब वहाँ बोला गया तो लड़की है, पीछे से पता lie है ना, लाया है तो है नहीं lie है, इसलिए यह कौन है, लड़की है तो singular है, हमारा जो प्रोनाव होता है, वह सी होता है तो singular है, तो इसके से पहले हमको लगाना क्या है has, उसके बाद हम क्या लगाएंगे c, why has c, उसके बाद हम क्या लिखेंगे not, why has c not खाना क्यों नहीं लए, why has c not अब वर्भ हमारा क्या है, लाना, लाई तो bring की third form हमने क्या लिखा brought, why has c not brought, why has c not brought क्या नहीं लाई है, खाना तो हमने क्या लिख दिया, the food, why has c not brought the food कब इसमें अधर वर्ड हमारा किसमें चला जाएगा today में, तो why has c not brought the food today, वह आज खाना क्यों नहीं लाई है, तो